तो है दोस्तों, मैं आपको स्वागत करता हूं मेरा एक नया और रोमांचक वीडियो के साथ। तो है अभी मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बारीकी से बताने वाला हूं। दोस्तों, मैं मेरा जो पहले वाला चैनल था John Rongpi the man with nature, उस चैनल में जो है मैंने इस घर का बारे में आपके, आपको जिक्र किया था उसमें। तो आ, उस समय में मैंने आपको बताया था कि इस तरह से जो है जगह अगर काट के, पहाड़ों को काट के अगर घर बना देते हैं तो क्या जो है हमें तकलीफ़ होता है, ये सारा चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। बस आप मेरा साथ बने रहिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। जो है जगह जो मैंने John Rongpi the man with nature में जो है बनाए थे, मतलब वीडियो जो आपको दिखाए थे, तो उसमें कुछ बातें मैंने आपको बताया था। लेकिन अभी जो ये the nature of Karbi Anglong है, इसमें जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही आपको रोमांचक करने वाले हैं और आ, कुछ ऐसे चीज़ें जो है आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो पहले बात जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है मिट्टी डालने के बाद पानी का जो रास्ता था वो बंद कर दिए थे। जो पानी बारिश होने से जो पानी आता था तो वो वाला रास्ता जो है बंद कर दिए थे, कुछ इस तरह से मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये जो रास्ता है ये बारिश होने से इधर से जो है पहले पानी आया करता था। तो दोस्तों ये सारा चीज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप भी सतर्क हो जाइए दोस्तों, लीजिएगा। और यहाँ पे जो है पीने का पानी के लिए कुआं हुआ करता था, ये जो है पूरा गांव वासी जो है यहाँ से पानी पिया करता था। लेकिन अभी जो है यहाँ पे ना कुआं है ना पीने वाला, पीने लायक कुछ पानी बचा है। देखिए इसमें पूरा सपाट हो चुके हैं, समान हो चुके हैं दोस्तों। क्योंकि इसका कारण क्या है मैं नहीं बताऊंगा, आप ही कुछ आ, सोच के ज़रूर बता दीजिएगा। ये कुआं में मिट्टी भर चुके हैं, अभी यहाँ पे कुआं का कोई नामो निशान भी नहीं है दोस्तों। तो ये मिट्टी जो है काट के, रास्ता का मिट्टी जो है ये पेड़, अब यहाँ पे ये टहनी देख रहे हैं, ये वाला टहनी तक जो है रास्ता वो पीडब्ल्यूडी के लिए जो है दिए गए थे। तो अभी यहाँ पे मिट्टी डालने की वजह से जो है ये रास्ता जो है बंद हो चुके हैं, पानी जाने वाला रास्ता नाला जो था वो बंद हो चुके हैं दोस्तों। और भी कुछ मैं दिखाऊंगा आपको, चलिए, क्योंकि ये नया नया जो है यहाँ पे मिट्टी डाले गए हैं तो यहाँ पे पानी के साथ जो है सारा मिट्टी चले गए हैं और यहाँ पे बड़ा सा जो है गड्ढा बन चुके हैं दोस्तों। तो ये कितना सेफ है आपके लिए कि आप नया माटी डालेंगे और वहाँ पे आप घर बना लेंगे, आपके लिए कितना सही है और कितना गलत है ये आप खुद ही मालूम कर लीजिए दोस्तों। मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। और जो इतना ही नहीं, सिर्फ आपके लिए नहीं, आप आपके साथ औरों को भी लेके डूबने वाले हैं। देखिए दोस्तों, ये जो है ये रास्ता जो है पानी आने वाला रास्ता जो है यहाँ पे बंद कर दिए है। और आपको कैसे मालूम होगा ये बस आप देखते रहिए, अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि पानी का नाला जो है इसमें था तो अभी ये बंद कर दिए गए हैं दोस्तों। मैं आपको दिखाऊंगा, तो यहाँ पे हम लोग वो नाला में जो है पहुँचने वाले हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ से जो है मिट्टी गिरना शुरू हो गया है और यहाँ पे जो है वे लोग मिट्टी काट के इधर में फेंक दिए हैं। तो इसी वजह से जो है ये पानी का ड्रेन जो है, नाला जो है वो बंद हो गए हैं। तो उसी वजह से जो है यहाँ से पानी नहीं जा पा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे नाला है, देखिए आप, तो आप देख सकते हैं ये नाला को। तो इस तरह से जो है ये नाला को बंद कर दिए गए हैं। तो उसी वजह से जो है पानी इस तरफ से नहीं जाके वो रोड की इस तरफ से क्रॉस करने लगे हैं। तो उसी वजह से जो है अभी हमें कुछ और प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। तो ये सारा चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा, बस आप अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा दोस्तों। तो ये जो है वही रास्ता है दोस्तों, आपको शायद नहीं लगेगा कि यही वो रास्ता है जो मैं आपको दिखा रहा था, पर दोस्तों ये वही रास्ता है। आप देख सकते हैं इस तरह से जो है आ, मिट्टी पानी के साथ आके इधर में चले गए कुछ। और इधर में जो है हमारी ये जो ब्लैक टॉपिंग रास्ता जो बनाए हैं हमारे लिए बहुत अच्छा था, लेकिन अभी था, लेकिन अभी ज़्यादा देर तक नहीं रहने वाले हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो आ, पानी का रास्ता बंद करने की वजह से जो है इस तरह से जो है इस रास्ता का हालत हो चुके हैं। आप देखिए, अब देखिए ये गिरने वाला है, ज़्यादा दिन तक ये नहीं चलेगा। तो ये कलवर्ट आपको मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये 2002 में बनाए गए थे, क्योंकि 2002 में जो है दोस्तों मैं बहुत छोटा था, पर मुझे ये सारा चीज़ मालूम है। तो हम लोग यहाँ पे लिखे भी थे वो जब बनाए गए थे। यहाँ तक जो है ये रास्ता बहुत मज़ा अभी तक चल रहा है दोस्तों, आ, पर फिर भी कुछ इस तरह से हमारे यहाँ पे ड्रेन भी बनाए गए। आप देख सकते हैं वो घर फिर से आपको दिखाई देगा, क्योंकि आपको लग सकता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, पर फिर भी झूठ नहीं दोस्तों, कोई झूठ नहीं बोल रहा हूँ मैं। देखिए ये ड्रेन जो है, यहाँ पे ड्रेन भी बहुत अच्छी तरह से बना दिए गए हैं दोस्तों, पर कुछ कुछ जगह में जो है ड्रेन नहीं बनाए गए हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि आज में जो है नेक्स्ट मैन मेड Disaster के बारे में जो है हम आदमी जो है ये सारा चीज़ों का जिम्मेदार है, वो सारा चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। दोस्त तो दोस्तों बने रहे मेरे साथ और अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता रहा था कि ये जो रास्ता है फ़िलहाल एक साल ज़्यादा से ज़्यादा हुआ है ये कंप्लीट होने में। तो अभी ठीक ठीक से हम लोग चल ही रहे थे कि आपको मैंने पहले भी बता चुके हैं, जो मेरा आ, पहले वाला यूट्यूब चैनल था John Rongpi the man with nature, तो उसमें वो घर का बारे में मैंने जो है आपको जिक्र किया था। हमें कुछ चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि देखिए उस एक आदमियों की वजह से जो है हमें कुछ डेवलपमेंट आए हैं, लेकिन मैन मेड Disaster भी जो है साथ में लेके आए हैं। आप देख सकते हैं ये रास्ता जो है एक साल नहीं हुए लेकिन आप ख़राब होने की कागार पे जो है आके खड़ा हो चुके हैं। उस तरफ से जो पानी आता है तो पानी उधर नहीं जाके कुछ रास्ता को क्रॉस करके इस तरफ से आके जो है अभी इधर पानी जाने लगे हैं दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पे जो है मिट्टी जाना प्रारंभ हो चुके हैं दोस्तों। तो ये सारा चीज़ों को मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये सारा चीज़ों को जान लेना हम सबको बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये रहा वो ड्रेन जो मैं आपको बता रहा था, जो नाला पानी जाने वाला, और वो जो है वहाँ पे मिट्टी डाल दिए गए हैं। तो दोस्तों, ये जो नाला है, ये जो ड्रेन वे बनाए हैं, ये ड्रेन को सिर्फ आ, मैं आपको बता दूं, ये ड्रेन को सिर्फ यहाँ तक ही ख़त्म कर दिए गए थे। यहाँ तक ही जो है इस ड्रेन को जो है ख़त्म कर दिए गए थे। तो इस तरह में जो है ड्रेन को नहीं बनाए थे। हमें इन रास्तों को देख के जो है बहुत खुशी लगता है, क्योंकि गांव के अंदर में भी जो है अभी हमारी सरकार जो है डेवलपमेंट ला चुकी है और बहुत ही अच्छा लगता है कि ये सारा चीज़ हमें देखने को मिल रहा है। तो ये सारा चीज़ भी आपको देखने को मिलेगा इस तरह से कुछ। और हम्म, ये जो रास्ता है और ये वो जगह है। तो ये सारा चीज़ देखिए आप, और आपको साथ में एक इस तरह का ब्रिज जो है मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जो पुल है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये पुल जो है आपको इधर से जो है बनाने चाहिए था, इस तरफ से सीधा, तो इसको इस तरफ से नहीं बना के वो जो है इधर में लेके गए हैं। तो उसी वजह से जो है यहाँ पे बारिश के समय में जो है पानी जमा हो जाते हैं और जितना गंदगी है जो है यहाँ पे जमा हो जाते हैं और यहाँ पे आ, पानी नीचे गिरने के लिए कुछ भी व्यवस्था वो लोग नहीं किए हैं। तो दोस्तों, ये सारा चीज़ों का हमें ख्याल रखना चाहिए और आवाज़ भी ज़रूर उठाना चाहिए दोस्तों। तो ये सारा चीज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप अगर सतर्क नहीं रहेंगे तो बाद में हमारे लिए ही ये जो है मुसीबत का कारण बन सकता है। तो दोस्तों, तब तक के लिए देखते रहिए और बने रहे मेरे साथ the nature of Karbi Anglong.